हेलो एवरीवन, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं indian hume pipe share के बारे में। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, डेली बेसिस पर नए नए वीडियो लेके आते रहते हैं। उससे पहले मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, कल के दिन मैंने एक वीडियो बनाया था, आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें आपको एक जुपिटर वैगन नाम का शेयर देखने को मिल रहा है। इस शेयर ने आज के दिन आप इस स्टॉक को देखोगे तो इस स्टॉक ने आपको लगभग दस परसेंट के रिटर्न बनाकर दी। उसका आप प्रूफ देखना चाहो तो आज के ट्रेडिंग सेशन में आप देख सकते हो लगभग दस परसेंट के आपको रिटर्न देखने को मिला है। मैंने आपको बोला था वन आवर टाइम फ्रेम का ध्यान रखिए, जब भी आपको कैंडल क्लोज होती हुई देखने को मिलती है एंट्री कर लीजिए। अगर किसी ने की भी होगी तो उसको कम से कम पाँच से छः परसेंट के रिटर्न आसानी से मिल गए होंगे। इसका हमारा स्टॉक है indian hume pipes कंपनी। इसका ऑल ओवर चार्ट पैटर्न लगाओगे तो दस हज़ार परसेंट के रिटर्न बना कर दिए। वन ईयर में आप देखोगे तो सैंतालीस परसेंट के रिटर्न बना कर दिए। हम इस वीडियो में इस कंपनी के बेसिक फंडामेंटल, पीएनएल और इसके टेक्निकल कवर करेंगे। टेक्निकल इसलिए क्योंकि ये कंपनी आपको आने वाले तीन से चार महीने के अंदर आपके रिटर्न काफी अच्छे बनाकर देने वाली है। कंपनी के बेसिक की फंडामेंटल की बात करें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार अड़तालीस करोड़ का, दो सौ सोलह पे ये ट्रेड कर रहा है, दो सौ बीस का हाई है, लो है इसका एक सौ सोलह का। स्टॉक पी है 18.8 का और इंडस्ट्री पी है 13.8.2 का। और आर ओ सी आर ओ की बात करें तो आपको कोई ज़्यादा खास देखने को देखने को नहीं मिल रहा है। और वहीं कर्ज की बात करें तो कर्ज है इस कंपनी में छः सौ तैंतीस करोड़ का और डेट टू इक्विटी है जीरो पॉइंट नाइन वन का और पीजी रेशियो के हिसाब से ये नेगेटिव ग्रोथ है इस स्टॉक की। और प्रमोटर की थर्टी परसेंट इसकी होल्डिंग प्लेज है और प्रमोटर के पास sixty nine point nine three percent की होल्डिंग है। इसका यहाँ ये जो डाटा देखने को मिला है, लास्ट थ्री ईयर की सेल्स ग्रोथ नेगेटिव है टू परसेंट के करीब और लास्ट फाइव ईयर की है जीरो पॉइंट टू नाइन परसेंट की। प्रॉफिट ग्रोथ है माइनस एट पॉइंट सिक्स जीरो की। करंट रेशियो आप देख सकते हैं एक से ऊपर है और इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी आपको ठीक ठाक ही देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हो थ्री पॉइंट फाइव टू का इसका नेट प्रॉफिट मार्जिन है। और ईपीएस की बात करें, ईपीएस इसका देखने को मिला है साढ़े ग्यारह रुपये। बुक वैल्यू इसकी एक सौ चौवालीस की है। डिविडेंड यील्ड की बात करें जीरो पॉइंट नाइन थ्री का डिविडेंड यील्ड है। फेस वैल्यू है इसकी दो रुपये। अब देखिए इसके बेसिक फंडामेंटल आपने देखे तो ना इसकी सेल्स ग्रोथ देखने को अच्छी मिल रही है, ना डेट है, डेट ज़्यादा है कंपनी पे, ठीक है। आपको स्टॉक भी एक सस्ता देखने को मिल रहा है। बे-, बेसिकली हम इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, एक पोजिशनल और एक स्विंग ट्रेडिंग दो हिसाब से हम इसको कवर। कंपनी के पीएनएल की बात करें दो हज़ार इक्कीस से इसका पीएनएल देख सकते हो, इसकी सेल्स लगातार बढ़ रही है। मार्जिन की बात करें दस परसेंट है जो घटकर अभी नौ परसेंट रह गए। वहीं साथ ही साथ आपके इसके नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ऑल ओवर अभी भी नेट प्रॉफिट में। और इसके ईपीएस की बात करें तो ईपीएस आप भी देख रहे हैं, ईपीएस लगातार बढ़ रहा है, बट इस क्वार्टर में आपको इस साल जो दो हज़ार तेईस वाला मार्च है इसमें थोड़ा जरूर कम देखने को मिला है। ये कंपनी का weekly time frame chart pattern है, आप यहाँ देख सकते हो स्टॉक में ना एक डबल बॉटम चार्ट पैटर्न बनता हुआ देखने को मिल रहा है। आप यहाँ देखेंगे एक ये इसका सपोर्ट है और एक ये इसका सपोर्ट है, ठीक है। जब हम यहाँ ट्रेंड लाइन लगाते हैं तो हमें इसका एक बॉटम देखने को मिलता है और एक और फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। वो फॉर्मेशन आप देख सकते हैं इसका कि यहाँ एक डब्लू पैटर्न बनता हुआ देखने को मिल रहा है, आपको क्लियर देखने को मिल रहा होगा। अभी यहाँ मतलब ये कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर ये कंप्लीट हो जाता है आपको वीकली टाइम फ्रेम में तो आपको ये रिटर्न कितने बना कर देगा, जितनी इसकी साइज है। इसकी साइज कितनी है, इसके रिटर्न की बात करें देखिए इसकी साइज ले सकते हैं हम यहाँ तक, ठीक है। अब ये इसके एक सौ अठारह परसेंट की साइज देखने को मिल रही है, ठीक है।
यहाँ से आप देखेंगे तो इसका जो फर्स्ट लेवल रहने वाला है वो यही रहने वाला है, ठीक है। आप यहाँ देखेंगे 370 के करीब ये स्टॉक जाता हुआ देखने को मिलेगा और इस लेवल से आप इसके रिटर्न कंसीडर अभी एंट्री लेते हैं तो यहाँ से आप रिटर्न कंसीडर करके देखिए, देखिए यहाँ से हम इस लेवल से कंसीडर करते हैं इसके रिटर्न, हम यहाँ से कंसीडर करते हैं इस स्टॉक के यहाँ तक रिटर्न, तो आप यहाँ देखेंगे फिफ्टी फोर परसेंट के रिटर्न देखने को मिल जाएंगे। इस लेवल तक कंसीडर करेंगे तो आपको और ही ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलने वाले हैं। तो इस लेवल से कंसीडर करें इस लेवल तक तो आप यहाँ देखेंगे सेवेंटी परसेंट के रिटर्न देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये तो इसको हो गया इसके weekly time frame chart pattern थोड़ा लॉन्ग हो गया, वन मंथ टू मंथ का आप इसको रख के चल सकते हैं। आप यहाँ आप देखिए ये आपका day time frame chart pattern है। Day time frame chart pattern में हम यहाँ समझते हैं यहाँ पे क्या होने वाला है। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक फ्लैग बनता हुआ देखने को मिल रहा है। आप यहाँ देखिए ये आपको क्लियर आपको एक फ्लैग देखने को मिल रहा होगा, ये इसकी लेंथ है और ये इसका फ्लैग बनने वाला है, ठीक है। और इसका ब्रेकआउट भी दे दिया है इस स्टॉक ने। आप यहाँ देखिए क्लियर देखिए, थोड़ा सा हम इसको जूम करते हैं तो आप और समझ पाएंगे। ये देखिए, ठीक है, फ्लैग ने इसका मतलब फ्लैग इसको ब्रेकआउट कर चुका है। देखिए अब इसमें आप एंट्री लेते हैं, फ्लैग का भी यहाँ आपको ब्रेकआउट देखने को मिल गया है, ठीक है। तो अब यहाँ इसके जो एंट्री जो सपोर्ट रहेगा ना, वो सपोर्ट अब इसका एक सौ नब्बे रुपये का बनता हुआ देखने को मिल रहा है। ये सपोर्ट इसका ये वाला देखने को मिल रहा है, ठीक है। इस सपोर्ट को आप रख सकते हैं एक सौ नब्बे रुपये का, और दूसरा सपोर्ट देखने को मिल रहा है इसका दो दो सौ रुपये का, ठीक है। ये दो सपोर्ट बन रहे हैं इसके। अगर आप करंट प्राइस पे इसमें एंट्री लेते हैं तो एक सौ नब्बे और दो सौ के बीच में आप सपोर्ट रखकर चल सकते हो, या दो सौ रुपये रख सकते हो या एक सौ नब्बे रुपये रख सकते हो। इसके बाद रिटर्न की बात करें तो पहला तो आपका टारगेट यही रहना चाहिए इसका, ये आपका इस लेवल से हम कंसीडर करें पहला टारगेट तो इसका आपको ये देखने को मिलना चाहिए, तो पंद्रह परसेंट के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं इस टारगेट तक। उसके बाद आपको नेक्स्ट टारगेट होना चाहिए ये वाला लेवल, फिर उसके बाद ये लेवल, ये वाला लेवल, ठीक है। जैसे ये तीन सौ चालीस का है, ये आपको तीन सौ का देखने को मिल रहा है। पहला जो आपका टारगेट रहना चाहिए वो यही लेंथ रहनी चाहिए जो आपको देखने को मिल रही है। वहीं हम आरएसआई की बात करें डे टाइम फ्रेम में, तो आरएसआई आप देखेंगे तो आपको बुलिश मूवमेंट में देखने को मिल रहा है। स्टॉक अभी रिटेस्ट करेगा, थोड़ा नीचे आता हुआ देखने को मिलेगा। सेवेंटी सेवन पर आरएसआई जा चुका है, तो थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा, थोड़ा करेक्शन होता हुआ देखने को मिल सकता है। और आज के दिन आपको यहाँ देखने को मिला ही है करेक्शन, ठीक है, यानी थोड़ा बहुत रिटेस्ट करेगा स्टॉक या फिर इसी जोन में थोड़े दिन रहेगा, उसके बाद आपको तेजी देखने को मिलेगी। तो इस स्टॉक को भी आप अपने फोकस पर रखिए। ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न बनाकर देगा। एक से डेढ़ महीने लगता है इस पैटर्न को पूरे को बनने में, तो वही अभी आपको ये पैटर्न बनता हुआ देखने को मिल रहा है। ये कंप्लीट होता है तो इसके ब्रेकआउट के बाद भी एंट्री ली जा सकती है और इससे पहले भी आप यहाँ ले सकते हो। आपके पास दोनों ऑप्शन है। हम स्टॉप लॉस की बात करें तो एक सौ नब्बे और दो सौ के बीच में रहना चाहिए। आप दो सौ रख सकते हो और कम से कम एक सौ नब्बे का सपोर्ट रख सक रख के चल सकते हो, जो कि इसका फ्लैग पैटर्न में देखने को मिल रहा है। ये वाला आप यहाँ देखेंगे तो आपको थोड़ा सा हम इसको और जूम करते हैं तो आपको यहाँ क्लियर देखने को मिलेगा। सपोर्ट इसका रहेगा ये वाला, ठीक है। तो आप इसको एक सौ नब्बे और ये आपको दो सौ का देखने को मिल रहा है, दो सौ, ठीक है। तो इन इसका आप सपोर्ट रखकर चल सकते हो। अगर इससे नीचे आता है एक सौ नब्बे या दो सौ से एक सौ नब्बे से नीचे देखने को मिलता है तो इसको आपको एग्जिट करना है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, वीडियो थोड़ा बहुत भी इंफॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.